हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shubh online classes में। और इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक बहुत ही बम्पर वैकेंसी की जानकारी जो सरकारी शिक्षक भर्ती है और इसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसमें टोटल जो वैकेंसीज़ हैं वो हैं आठ हज़ार तीन सौ तिरानवे यानी eight thousand three hundred ninety three vacancies हैं। तो काफ़ी बड़ी मात्रा में वैकेंसीज आई हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये वैकेंसी कहाँ से आई है, क्या-क्या एलिजिबल क्राइटेरिया है, एज लिमिट क्या है और फीस कितनी लगेगी, और साथ ही इसको बताऊंगा कि इसमें डेट कब से स्टार्ट होगा, इसको प्रोसेस क्या है, किस तरीके से हम ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये वैकेंसी जो निकल के आई है वो निकल के आई है एजुकेशन रिक्रूटमेंट बोर्ड पंजाब से, जिसका नोटिफिकेशन यानी रिक्रूटमेंट जो नोटिस है वो नोटिस नंबर है ये, यानी two thousand twenty slash two, two ninety nine slash five sixty two, ये इसका रिक्रूटमेंट नोटिस है। और आज की डेट में ये नोटिस जारी हुआ है तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस को। नोटिफिकेशन किसके लिए है? प्री प्राइमरी टीचर के लिए है। तो प्री प्राइमरी जो टीचर होते हैं उनके लिए बहुत बड़ी वैकेंसी है ये। इसके अलावा इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। इसमें जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो है एक दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगे इनकी वैकेंसीज फिल होना, और जो क्लोजिंग डेट है वो है इक्कीस दिसंबर को। जो भी अप्लीकेशन है वो किस मोड में होगी मैं आपको आगे बताता हूँ। इसके अलावा अप्लीकेशन फ़ीस की अगर मैं बात करूँ तो अप्लीकेशन फ़ीस में जनरल की जो फ़ीस है वो है one thousand rupees, S C S T और रिजर्व कैटेगरी की फ़ीस है फाइव हंड्रेड रुपीज़, सैनिक की कोई फ़ीस नहीं है। इसके अलावा पेमेंट का जो मोड है वो है सिर्फ ऑनलाइन मोड, तो ऑनलाइन मोड के थ्रू ही आपको पेमेंट यहाँ पे करनी है। इसके अलावा यहाँ पे क्या चीज़ें और हैं जो मैं आपको बताऊंगा, एलिजिबल क्राइटेरिया और वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बताता हूँ। तो एलिजिबल क्राइटेरिया के बारे में जो पोस्ट का नाम है वो है pre primary test, pre primary teacher का पोस्ट है, और जो वैकेंसी है आठ हज़ार तीन सौ तिरानवे पोस्ट हैं। क्वालिफिकेशन यहाँ पे ट्वेल्थ पास होना चाहिए, intermediate with forty five percent marks, और उसके अलावा इनके पास डिग्री में, अ, डिप्लोमा में जो होना चाहिए एनटीटी का डिप्लोमा होना चाहिए जो कि वन ईयर का होता है, वो आपके पास होना ज़रूरी है। एज लिमिट में अट्ठारह से सैंतीस यानी एटीन टू थर्टी सेवन होना चाहिए as on first Jan two thousand twenty को। तो एक जनवरी दो हज़ार बीस को जो इनकी, अ, एज लिमिट है वो मैक्सिमम थर्टी सेवन होनी चाहिए और मिनिमम अठारह साल होनी चाहिए। इसका क्लैरिफिकेशन मैं आपको और कर देता हूँ। ये सी एम ओ, सी एम है पंजाब की, इन्होंने अपना एक ट्वीट जारी किया था जिसमें लिखा है Punjab cabinet has approved filling up eight thousand three hundred ninety three post of pre primary teacher in a move which chief minister captain Amarinder Singh said would make the pre primary government school more competitive with primary institute and increase enrolment. तो ये सब चीज़ें हैं जो इन, अ, यहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा यानी यहाँ के सीएम के द्वारा ये बात प्रूफ होती है। तो इस, अ, इस वैकेंसी को किस तरीके से आप फिल कर सकते हैं, इसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके डायरेक्ट इनकी साइट पे जा सकते हैं। और जब वैकेंसीज जब ओपन हो जाएगा उस समय मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो अभी के लिए बस इतना ही है। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और आपको अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन और लेटेस्ट न्यूज़ आपको मिलते रहेंगे। Thanks for watching my channel.
वचन।